Good morning everyone. Myself Dr. Sibaji Sarkar. Today I am going to discuss about the topic on stereoisomerisms. आज मैं स्टेरियोआइसोमरिज्म्स के अंदर डिस्कस करने वाला हूँ geometric isomerisms के ऊपर, जहाँ पर मैं आपको समझाने वाला हूँ जो geometric isomerisms क्या है, और उसके साथ ही साथ मैं आपको समझाने वाला हूँ जो सीस एंड ट्रांस आइसोमर को जब हम लोग कंपैरिजन्स करते हैं तो उस कंडीशन में ट्रांस आइसोमर ज़्यादा स्टेबल क्यों होते हैं, और उसके साथ ही साथ मैं आपको ये भी समझाने वाला हूँ क्या ये पॉसिबल है जो हम लोग सीस आइसोमर को ट्रांस आइसोमर में और ट्रांस आइसोमर को सीस आइसोमर में हम लोग कन्वर्ट कर सकते हैं, और जब कर सकते हैं हम लोग उसे क्यों कर सकते हैं। और उसके साथ ही साथ मैं आपको और भी कुछ नया कुछ यहाँ पर इस टॉपिक के अंदर मैं डिस्कस करने वाला हूँ जो क्वेश्चंस को, जो टॉपिक को University लेवल में और board लेवल में पूछा जाते हैं। तो ये सभी पॉइंट जानने से पहले और सभी पॉइंट को देखने से पहले मैं सभी स्टूडेंट्स एंड सभी व्यूअर को मेरा channel doctor Sarkar home tuition में सभी को welcome करता हूं। और उसके साथ ही साथ मैं सभी स्टूडेंट्स एंड व्यूअर को ये बोलना चाहता हूं, जो भी स्टूडेंट्स एंड जो भी व्यूअर ने अभी तक मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए वो प्लीज़ मेरा चैनल को सब्सक्राइब कर ले। और उसके साथ ही साथ मैं सभी स्टूडेंट्स को ये भी बोलना चाहता हूं, जो आज के वीडियो को और आज के लेक्चर को जब आप देखोगे, वीडियो को प्लीज़ लास्ट तक देखना। वीडियो देखने के बाद वीडियो को प्लीज़ लाइक कर देना और उसके साथ ही साथ वीडियो को प्लीज़ कमेंट भी कर देना। और उसके साथ वीडियो की जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स है, इस डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर आपको पॉसिबल सभी क्वेश्चंस मिल जाएंगे, जो क्वेश्चंस मेनली University लेवल में हो और उसके साथ ही साथ ये क्वेश्चन आपको board लेवल में हो, ये हर जगह पे क्वेश्चन को पूछा जाते हैं, जो क्वेश्चन आप वहां पर देख पाओगे। और उसके साथ डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मेरा बाकी वीडियो के लिंक भी आपको मिल जाएंगे, तो उस लिंक को क्लिक करके भी मेरा बाकी वीडियो को आप एंजॉय कर सकते हो। तो अभी हम लोग देख लेते हैं geometric isomerisms होते क्या है। जैसे geometric isomerisms को हम लोग दूसरे एक नाम से भी जानते हैं, जिसे हम लोग सीस एंड ट्रांस आइसोमर के नाम से जानते हैं। तो इस पॉइंट को मैं आपको इसीलिए बोल रहा हूं क्योंकि University लेवल में कभी-कभार क्वेश्चन को ऐसे पूछा जाते हैं, जो geometric isomerisms के जगह पे वो लोग ऐसे पूछ लेते हैं जो आप सीस एंड ट्रांस आइसोमर के बारे में आप शॉर्ट नोट लिखो, नहीं तो सीस एंड ट्रांस आइसोमर क्या है उसके बारे में आप एक्सप्लेनेशन करो। और इसीलिए मैंने आपको ये बोला जो geometric isomerisms को हम लोग सीस एंड ट्रांस आइसोमर के नाम से भी जानते हैं। लेकिन क्वेश्चन ये जनरेट हो रहा है, geometric isomerisms को हम लोग सीस एंड ट्रांस आइसोमर क्यों बोलते हैं, और उसके साथ ही साथ क्वेश्चन ये भी जनरेट हो रहा है geometric isomerisms को जैसे मैंने आपको सीस एंड ट्रांस आइसोमर बोला, ये cis and trans isomer formations क्यों होते हैं। इसका रीजन मेनली यही है क्योंकि आप जब यहाँ पर ऑब्जर्व करोगे geometric isomerisms को, उस जगह पे आप ये देखोगे जो यहाँ पर एक कार्बन दूसरे कार्बन के साथ डबल बॉन्ड में जुड़ा हुआ है, और ये डबल बॉन्ड में जुड़ा होने के लिए ही यहाँ पर जो रोटेशंस होते हैं वो रोटेशंस के अंदर डबल बॉन्ड के ऊपर जो रोटेशंस होते हैं, क्योंकि यहाँ पर दो डबल बॉन्ड है, that means double bond के दो साइड में आपका कार्बन होना चाहिए, आपका फंक्शनल ग्रुप होना चाहिए, आपका ग्रुप होना चाहिए। ये ग्रुप की रोटेशन होना पॉसिबल नहीं है, लेकिन उस जगह पे डबल बॉन्ड की जगह पे सिंगल बॉन्ड होते तो उस जगह पे उसके इजीली रोटेशन हो पाते। और यही बेसिक रीजन है जिस रीजंस के लिए यहाँ पर हम लोग क्या देख पाते हैं, इस रीजंस के लिए हमारा यहाँ पर सीस एंड ट्रांस आइसोमर की फॉर्मेशंस होते हैं। तो ये जो पॉइंट मैंने आपको बोला, ये पॉइंट को मैंने आज डिस्कस में डीपली करने वाला हूँ, तो इस लेक्चर को बहुत अच्छे तरीके से देखो और इस पॉइंट को अच्छे तरीके से समझने की कोशिश करो। जैसे मैंने अभी बोला, जो जब हम लोग geometric isomerism को ऑब्जर्व करेंगे तो उस जगह पे मैंने क्या बोला, वहां पर आप कौन से टाइप की बॉन्ड देखोगे, उस जगह पे आप कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड देखोगे। तो अभी क्वेश्चन ये जनरेट हो रहा है, जब आप यहाँ पर कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड देखते हो तो डेफिनेटली यहाँ पर बॉन्ड फॉर्मेशन के लिए आपको तो हाइब्रिडाइजेशन भी होना चाहिए। तो यहाँ पर आप कौन से टाइप की हाइब्रिडाइजेशन देखोगे, तो यहाँ पर आपका डबल बॉन्ड है, इसका मतलब यहाँ पर जो हाइब्रिडाइजेशन हम लोग देखेंगे वो हाइब्रिडाइजेशन होगा हमारा sp2 हाइब्रिडाइज। इस sp2 हाइब्रिडाइज के अंदर हम लोग क्या देख पाएंगे, इस जगह पे एक आपका सिग्मा बॉन्ड होंगे और दूसरा आपका यहाँ पर पाई बॉन्ड होंगे। तो अभी क्वेश्चन ये जनरेट हो रहा है, ये सिग्मा बॉन्ड की फॉर्मेशन कैसे हो सकते हैं। हम लोग जानते हैं जब सिग्मा बॉन्ड फॉर्मेशन होते हैं तो सिग्मा बॉन्ड कैसे फॉर्मेशन होंगे। The sigma bond is formed by overlapping of sp2 hybrid orbital and the pi bond is formed by overlapping of the p orbital. So the presence of the pi bond, the lock the molecule in one positions and the two atom of the carbon-carbon bond and the four atom are attached to them lie in a one plane and their position in space are fixed. So the rotation of carbon-carbon double bond is not possible because rotation will break the pi bond. यही जो मैंने आपको अभी बोला, जो यहाँ पर सिस एंड ट्रांस आइसोमर जो यहाँ पर जनरेट हो रहा है, geometric isomerism के अंदर हम लोग सिस एंड ट्रांस आइसोमर को देखते हैं और उसकी जगह पे उसका डबल बॉन्ड होने के लिए ही उसका रोटेशन होना पॉसिबल नहीं होते, क्योंकि मैंने अभी बोला क्योंकि रोटेशन उस जगह पे हम लोग करने जाएंगे कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड के अंदर, तो उस जगह पे क्या होंगे, उस जगह पे आपका जो पाई बॉन्ड है वो पाई बॉन्ड आपका ब्रेक हो जाएंगे। और यहाँ पर दो डबल बॉन्ड होने के लिए ही एक कार्बन दूसरी कार्बन के साथ, जो यहाँ पर आप देख सकते हो एक कार्बन दूसरे कार्बन के साथ बहुत ही ज्यादा टाइटली एंड बहुत ही ज्यादा फिक्स पोजीशन पे होते हैं और इसीलिए हम लोग इसको नॉर्मल कंडीशन में इसको रोटेशन हम लोग नहीं कर सकते। जैसे इस डायग्राम में भी आप यहाँ पर ऑब्जर्व कर पा रहे हो, जो यहाँ पर हम लोग इसको रोटेशन करवाने की कोशिश कर रहे हैं और जब हम लोग इसको रोटेशन करवाएंगे तो उस जगह पे क्या हो सकता है, उस जगह पे एक तो ऐसा हो सकता है आपका पाई बॉन्ड टूट जाए और दूसरा ऐसा हो सकता है आप इसको रोटेशन करवा सकते हो, लेकिन आपको रोटेशन करने के लिए आपका नॉर्मल टेम्परेचर में या नॉर्मल कंडीशन में आप इसे रोटेशन नहीं कर पाओगे। लेकिन क्वेश्चन तो अभी ये जनरेट हो रहा है, जो हम लोग यहाँ पर रोटेशन तो कर नहीं सकते, लेकिन रोटेशन क्या कंप्लीटली नहीं किया जा सकता? तो आंसर ये है जो रोटेशन इसको किया जा सकता है, लेकिन रोटेशन जब हम लोग करेंगे तो उस जगह पे हमें टेम्परेचर सप्लाई करना होगा। So the restriction of rotation about the carbon carbon double bond is responsible for the geometric isomerisms of alkene. तो इस पॉइंट को भी आपको याद रखना है, क्योंकि इस जगह से भी क्वेश्चन पूछा जाते हैं। जो आप यहां पर जब geometric isomerisms को देख रहे हो उस जगह पे आपने ऑब्जर्व किया जो यहां पर कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड होंगे और यहाँ पर डबल बॉन्ड होने के लिए आप यहाँ पर ऑब्जर्व कर पा रहे हो जो यहाँ पर आपका cis and trans isomer generate हो रहा है। दैट मीन्स यहाँ पर बेसिक पॉइंट तो ये निकाल रहा है, जो पॉइंट ये है जो आप यहाँ पर जो कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड है और डबल बॉन्ड के अंदर होने के लिए यहाँ पर रोटेशन के अंदर एक कार्बन के साथ दूसरी कार्बन की जो रोटेशन हो रहा है, ये रोटेशन नहीं हो सकता, रोटेशन रेस्ट्रिक्टेड होते हैं और रोटेशन रेस्ट्रिक्टेड होने के लिए ही यहाँ पर आपका geometric isomerism आप देख पा रहे हो एल्कीन के अंदर। लेकिन इस जगह पे आपको ये भी याद रखना है जो आप यहाँ पर geometric isomerisms को जनरेट किया जा सकता है, geometric isomerisms हम लोग ऑब्जर्व करते हैं, कहाँ पर देखेंगे, हम लोग देखेंगे कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड जहाँ पर होंगे उसी जगह पे हम लोग geometric isomerism देखेंगे। लेकिन इस जगह पे मैं स्टूडेंट्स को ये बोलना चाहता हूँ, इसका मतलब आप ये कंप्लीटली मत मान लेना जो कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड होंगे तो ही सिर्फ, हाँ ये क्राइटेरिया है जो कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड जहां पर आप देखोगे उस जगह पे आप geometric isomerisms को देखोगे, लेकिन इसका मतलब ऐसा नहीं है जो आप ऐसा बहुत सा एग्जाम्पल भी देखोगे जहां पर कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड होने के बाद भी वहां पर आप geometric isomerisms को नहीं देख पाओगे। क्यों नहीं देख पाओगे वो आज ही आप देख लोगे और आज ही आप यहां पर समझ लोगे, जहां पर आप ऑब्जर्व कर लोगे जैसा क्यों होते हैं। तो सबसे पहले जैसे यहाँ पर आप देख सकते हो सिस एंड ट्रांस आइसोमर, तो मैंने जैसे बोला कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड होंगे, कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड के सेम साइड में आपका फंक्शनल ग्रुप रहा तो उस जगह पे हम लोग उसको सिस बोलते हैं, और अपोजिट साइड में रहा तो उस जगह पे हम लोग उसे ट्रांस के नाम से जानते हैं। So this two compound are referred to as an geometric isomerisms and they are distinguished from the each other by the term of cis and by the term of trans. जैसे मैंने अभी आपको बोला जो सिस का मतलब क्या होंगे, जिस जगह पे कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड के सेम साइड में फंक्शनल ग्रुप देखोगे, इस जगह पे आप देख सकते हो सेम साइड में आपका फंक्शनल ग्रुप है, और ट्रांस जब होंगे तो उस जगह पे आपका कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड के अपोजिट साइड में आप यहाँ पर ग्रुप को देखोगे, उस कंडीशन में आप उसे ट्रांस के हिसाब से कन्वर्ट करोगे और उसे कंसिडर करोगे। जैसे मैंने अभी बोला था, क्या ये सिस आइसोमर को ट्रांस आइसोमर में और ट्रांस आइसोमर को क्या सिस आइसोमर में हम लोग कन्वर्ट कर सकते हैं, तो आंसर ये आ रहा है हम लोग इसे कन्वर्ट कर सकते हैं। और इसका रिगार्डिंग क्वेश्चन भी यूनिवर्सिटी लेवल में एंड board लेवल में पूछा जाते हैं, तो इसे आप प्लीज याद रखना। जो cis isomer can we convert it into the trans isomer और trans isomer can be convert in the cis isomer, but condition is we should supply the high temperature and if the system and if the compound they are going to be absorb the light. तो इस जगह पे आप टेम्परेचर सप्लाई करते हो, एब्जॉर्ब लाइट को एब्जॉर्ब करते हो, तो उस जगह पे क्या होंगे, उस जगह पे आपके ये कन्वर्शन होना पॉसिबल है। So the heat supply the energy to break the pi bond. So the rotation about the sigma, sigma bond are possible, and up in the cooling, the reforming the pi bond can take place in the two way, give the mixture of 2-butane and cis 2-butane. तो इसका मतलब ये हो रहा है जो आप यहाँ पर डबल बॉन्ड तो आपको था, आपने यहाँ पर हीट सप्लाई किया, नहीं तो लाइट को एनर्जी एब्जॉर्ब की, तो जैसे ही वो एब्जॉर्ब करेंगे तो उस जगह पे क्या होगा, आपका पाई बॉन्ड उस जगह पे टूट जाएंगे, और जैसे ही टूट जाएंगे तो उस जगह पे आप क्या कर सकोगे, उस जगह पे आपका जो रोटेशन है, क्योंकि मैंने पहले ही बोला डबल बॉन्ड होंगे तो रोटेशन पॉसिबल नहीं है, लेकिन जब सिंगल बॉन्ड होंगे एक कार्बन दूसरी कार्बन के साथ, आप इमेजिन कर सकते हो, तो उस जगह पे आप उसे रोटेशन करवा सकते हो। लेकिन याद रखना ये कंडीशन कब हो रहा है, ये कंडीशन जब वो हीट कंडीशन पे है कंपाउंड, और कंपाउंड जो आपको हीट एब्जॉर्ब कर रहा है। लेकिन जब कंपाउंड जब हीट एब्जॉर्ब कर रहा है, नहीं तो कंपाउंड के ऊपर हम लोग हीट सप्लाई कर रहे हैं, तब ऐसा हुआ। लेकिन उसके बाद क्या होगा, कंपाउंड अभी गर्म है, कंपाउंड के ऊपर हीट सप्लाई कर रहे हैं, इसीलिए कंपाउंड गर्म कंडीशन में, हीट कंडीशन में है और हॉट कंडीशन में है। लेकिन कंपाउंड कुछ टाइम के बाद क्या हो जाएंगे, वो फिर से वो ठंडा हो जाएंगे। जैसे ही वो ठंडा हो जाएंगे तो जो पाई बॉन्ड ब्रेक हो चुका है वो पाई बॉन्ड फिर से रिफॉर्म हो जाएंगे। और जैसे ही पाई बॉन्ड रिफॉर्म होंगे, हो जाएंगे तो उस जगह पे क्या होगा, फिर से कार्बन कार्बन के अंदर डबल बॉन्ड आ जाएंगे। और जैसे ही कार्बन कार्बन के अंदर डबल बॉन्ड आ जाएंगे तो उस जगह पे कंपाउंड क्या करेंगे, कंपाउंड उस जगह पे आपका ट्रांस टू ब्यूटेन और trans sorry cis, cis two butane के हिसाब से वो कन्वर्ट हो जाएंगे। तो यहाँ पर आप डायग्राम में आप यहाँ पर ऑब्जर्व कर सकते हो, जो यहाँ पर आपको सिस आइसोमर है, हम लोग ने यहाँ पर हीट सप्लाई करके ये पाई बॉन्ड जो है, ये पाई बॉन्ड को हम लोगों ने ब्रेक कर दिए। जैसे ही ब्रेक कर दिया आप देख सकते हो जो पहला कार्बन है इसका पोजीशन फिक्स है, सेकंड कार्बन में इसका रोटेशन हो रहा है। और उसके बाद यहाँ पर क्या हो रहा है, ये जो आपका मिथाइल ग्रुप था ये ब्रेक करने से पहले ऊपर की तरफ था, लेकिन जब रोटेशन होने के बाद आप देख सकते हो इसे इस ग्रुप आपका नीचे की तरफ आ चुका है। तो इस पॉइंट को आपको याद रखना है, जब हीट सप्लाई कर रहे हो तो उस जगह पे आपका पाई बॉन्ड जो है वो पाई बॉन्ड आपका टूट जाएंगे, लेकिन जैसे ही वो ठंडा हो जाएंगे कंपाउंड उस जगह पे आपका पाई बॉन्ड फिर से रिफॉर्म होंगे। और जब रिफॉर्म होंगे तब तक क्या होगा, तब तक आपका दूसरा जो कार्बन है, ये जो कार्बन है तब तक उसका रोटेशन हो चुका है। इसीलिए हो चुका है क्योंकि उस जगह पे कार्बन कार्बन उसका सिंगल बॉन्ड जनरेट हो जाएंगे। और जब रोटेशन होने के बाद आपका सी एच थ्री ग्रुप जो ऊपर की तरफ था ये आपका नीचे की तरफ आ जाएंगे। और मैंने अभी बोला जो यहाँ पर आपका पाई बॉन्ड रिफॉर्म हो जाएंगे, और रिफॉर्म जब हो जाएंगे तो उस जगह पे आपका सी डबल बॉन्ड सी भी आ जाएंगे। और उस जगह पे आप क्या देखोगे, दो कंपाउंड आपका फिर से जनरेट हो जाएंगे। और उस जगह पे आप एक ट्रांस प्रोडक्ट जनरेट होंगे और इस जगह पे आपका एक तो आपका सिस प्रोडक्ट जनरेट होंगे। जैसे मैंने यहाँ पर आपको एग्जांपल में समझाया, जो two butane and cis two butane and trans two butane को एग्जांपल से भी आप एग्जाम हॉल में इसे एक्सप्लेनेशन कर सकते हो। तो यहाँ पर हम लोगों ने देख लिया जो सिस आइसोमर को ट्रांस आइसोमर में और ट्रांस आइसोमर को सिस आइसोमर में हम लोग कन्वर्ट डेफिनेटली कर सकते हैं। और जब आप कन्वर्सन हम लोग करेंगे तो उसे हम लोग किस तरीके से कन्वर्ट करेंगे। तो अभी क्वेश्चन ये जनरेट हो रहा है, जो दो आइसोमर तो हुए, एक हुआ सिस आइसोमर, दूसरा हुआ आपका ट्रांस आइसोमर, लेकिन दोनों में से ज्यादा स्टेबल कौन है और क्यों है। तो जनरली ट्रांस आइसोमर जो होते हैं वो ज्यादा स्टेबल होते हैं कंपैरेटिवली जब हम लोग इसको सिस आइसोमर के साथ कंपैरिजन करते हैं। बिकॉज मैंने अभी आपको बोला जब आप सिस आइसोमर की बात करोगे तो उस जगह पे आप क्या देखोगे, उस जगह पे आप देखोगे जो आपकी जो कंपाउंड है वो कंपाउंड क्या होंगे, उस जगह पे आपका जो ग्रुप है वो कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड की सेम साइड में होते हैं। दैट मीन्स यहां पर आप सिस आइसोमर के में आपका जो बल्कि ग्रुप है वो बल्कि ग्रुप आपका कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड की सेम साइड में होते हैं। और वो सेम साइड में होने के लिए उस जगह पे आप क्या देखोगे, उस जगह पे आपका स्टेरिक रिपल्शन ज्यादा देखोगे। और इसके लिए क्या हो जाएंगे, इसके लिए वो कंपाउंड को ज्यादा अनस्टेबल करेंगे। क्योंकि आपने देखा जैसे आप यहां पर ऑब्जर्व कर रहे थे, जो पहले जो एग्जांपल मैंने आपको समझाया, जैसे C double one C carbon number one and carbon number two, जहां पर मैंने आपको ऑब्जर्व करवाया, जो वहां पर जब आप ऑब्जर्व करोगे तो उस जगह पे सेम टाइप के ग्रुप है। जैसे सेम टाइप के ग्रुप होने के लिए उस जगह पे रिपल्शन फोर्स ज्यादा होंगे और रिपल्शन फोर्स ज्यादा होने के लिए वो अपने स्टेबिलिटी को लॉस कर देंगे। और ऐसा चीज आप कभी भी ट्रांस में नहीं देखोगे, क्योंकि ट्रांस आइसोमर में आपका कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड के दो अपोजिट साइड में आपका फंक्शनल ग्रुप होते हैं। उस जगह पे आपका जो बल्कि ग्रुप है वो एक और एक के नज़दीक नहीं है, वो एक और एक से बहुत ज़्यादा दूर है। और ज़्यादा दूर होने के लिए ट्रांस में आप कोई भी टाइप के स्टैटिक रिपल्शन नहीं देखोगे। और ये बेसिक रीजन नहीं है जिस रीजन के लिए आपका ट्रांस आइसोमर के अंदर ज़्यादा स्टेबिलिटी दिखा जाते हैं कंपैरेटिवली जो हम लोग सीस आइसोमर से उसे कंपैरिजन करते हैं। तो ये क्वेश्चन को भी आप प्लीज अच्छे तरीके से याद रखना, जो इस जगह पे भी आपको पूछा जा सकता है सीस एंड ट्रांस आइसोमर के अंदर ज़्यादा स्टेबल कौन है और कम स्टेबल कौन होते हैं और क्यों होते हैं। और उसके साथ मैं लास्ट एक पॉइंट को आपको बोलना चाहता हूं, जैसे मैंने अभी बोला था जो हर एक एल्केन कभी भी हर एक एल्केन आपका GEOMETRIC ISOMERISMS को शो नहीं करते। और इस क्वेश्चन को भी आप याद रखना, क्वेश्चन यहाँ से भी आपको पूछा जा सकता है। और जब क्वेश्चन पूछा जाएंगे तो आपको ऐसा पूछा जाएंगे जो all alkene do not show the geometric isomerisms, क्योंकि मैंने अभी आपको बोला जो GEOMETRIC ISOMERISMS होने के लिए एक क्राइटेरिया है जो कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड होना चाहिए, लेकिन इसका मतलब ऐसा नहीं है कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड है और हर जगह पे आप GEOMETRIC ISOMERISMS को देख पाओगे। जैसे यहाँ पर आप एग्जाम्पल में आप ऑब्जर्व कर सकते हो, जहां पर आप ऑब्जर्व कर रहे हो जो पहले एग्जाम्पल में कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड है, लेकिन ये कंपाउंड होने के बाद भी ये कंपाउंड आपका GEOMETRIC ISOMERISMS नहीं है, क्योंकि ये इसीलिए नहीं दिखा सकता क्योंकि यहां पर आप सेम टाइप के आइडेंटिकल ग्रुप, ये सेम आइडेंटिकल ग्रुप आप सेम साइड में देख पा रहे हो। इसका मतलब ये हो रहा है जो geometric isomerism is possible only when the each carbon, each, each double bond of the carbon atom is attached into the two defined atom or group. That means मैं आपको फिर से रिमेंबर करवाना चाहता हूं, GEOMETRIC ISOMERISM सिर्फ उसी कंडीशन में हो सकता है जिस कंडीशन में आप कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड हो और उस कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड की दोनों साइड में आपका क्या होना चाहिए, और दोनों साइड में हो नहीं तो सेम साइड में हो, डिफाइंड टाइप ऑफ एटम और defined type of the group होना चाहिए। लेकिन इस एग्जांपल में आप ऑब्जर्व कर पा रहे हो जहां पर कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड है, लेकिन डबल बॉन्ड होने के बाद भी आप यहां पर ये दोनों को आप GEOMETRIC ISOMERISM के हिसाब से कंसीडर नहीं करोगे, इसीलिए नहीं करोगे क्योंकि यहां पर सेम टाइप के आइडेंटिकल ग्रुप आप देख पा रहे हो। जैसे यहां पर भी देख पा रहे हो, यहां पर भी आप सेम टाइप के आइडेंटिकल ग्रुप देख रहे हो। सेम टाइप के आइडेंटिकल ग्रुप नहीं होना चाहिए, आपको कौन से टाइप के ग्रुप होना चाहिए, आपको डिफाइंड ग्रुप होना चाहिए, नहीं तो डिफाइंड एटम होना चाहिए। यहां पर सेम टाइप का आइडेंटिकल ग्रुप होने के लिए इसे आप GEOMETRIC ISOMERISM में कंसीडर नहीं कर सकते हो। इसका मतलब ये कंक्लूजन हम लोग ले सकते हैं जो GEOMETRIC ISOMERISM होने के लिए कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड होना चाहिए और उसके साथ ही साथ आपका जो ग्रुप है उससे ग्रुप आपका सेम टाइप के ग्रुप नहीं होना चाहिए, वो आपका सेम टाइप के एटम नहीं होना चाहिए, वो एटम आपका डिफाइंड टाइप के होना चाहिए और वो ग्रुप आपका डिफाइंड होना चाहिए। तो उसी कंडीशन में आप समझ पाओगे और उसी कंडीशन में आप देख पाओगे GEOMETRIC ISOMERISM in case of alkene. तो इस पॉइंट को भी आप प्लीज अच्छे तरीके से देख लेना और इस पॉइंट को भी आप अच्छे तरीके से याद रख देना। तो आज के लेक्चर में हम लोगों ने क्या डिस्कस किया, आज के लेक्चर में हम लोगों ने ऑब्जर्व कर लिया GEOMETRIC ISOMERISMS के बारे में और उसके साथ ही साथ देखा जो सिस एंड ट्रांस आइसोमर हम लोग इसे क्यों बोलते हैं, और उसके साथ ही साथ हम लोगों ने ये भी देख लिया जो हम लोग सिस आइसोमर एंड ट्रांस आइसोमर को कौन से कंडीशन में हम लोग उसे ट्रांसफर कर सकते हैं और जब हम लोग इसको ट्रांसफर करते हैं वो कैसे ट्रांसफर होते हैं। और उसके साथ हम लोगों ने ये भी देखा जो ट्रांस आइसोमर क्यों ज्यादा स्टेबल होते हैं सिस आइसोमर से, और उसके साथ हम लोगों ने ये भी ऑब्जर्व कर लिया जो all alkene do not show the geometric isomerisms और एल्किन को geometric isomerisms होने के लिए उसका बेसिक क्राइटेरिया क्या होना चाहिए। तो आज के लेक्चर में इतना ही है। नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग और भी नया कुछ जानेंगे, नया कुछ देखेंगे इस टॉपिक के ऊपर से। So thank you each and every students, each and every viewer for your support, for your love and for your valuable comment. So thank you, thank you again.